kanpur dehat की घटना ने सबको स्तब्ध कर दिया। नौकरशाही के रवैये से जो परिस्थिति वहाँ बनी, उसने मां बेटी की जान ले ली। अग्नि समाधि हो गई मां और बेटी की। और सबसे दुखद पक्ष ये कि जब अतिक्रमण हटाने की बात आती है तो अधिकारियों की नजर उन जगहों पर नहीं जा पाती जहाँ जानी चाहिए। उनकी निगाह गई इस झोपड़ी पर जो सामुदायिक, अ, उस जमीन पर बनी थी, ग्राम सभा की जमीन पर बनी थी। और ये परिवार वो जिसकी जिसके लोग तीन दिन पहले kanpur dehat की जो महिला जिलाधिकारी है उनके दफ्तर में जाके शिकायत कराए थे कि लेखपाल और पटवारी और दूसरे लोग अधिक तहसील के जाके हमारी झोपड़ी गिरा गए आके, बाकी की झोपड़ी यथावत रही, हमारी गिरा दी, ये शिकायत करके आए थे। उसके बावजूद अमला जमला आ गया। तीन दिन बाद पुलिस के अधिकारी आ गए, बुलडोजर आ गया। गरीब क्या करे? मां और बेटी ने भागकर दरवाजा बंद कर लिया, कहा हम जान दे देंगे आग, आग लगाकर। आग लगाई, वो परिस्थिति बनी। और उसमें सबसे दुखद पक्ष मालूम क्या है कि अचानक से बुलडोजर ने गत, ने अपना काम शुरू किया और झोपड़ी की छत जमीन पर आ गई। आग चिता का रूप धारण कर गई, जिसमें वो दोनों मां बेटी भस्मीभूत हो गई। मुकदमे हुए हैं, एफआईआर दर्ज हुई है चौबीस लोगों के खिलाफ, उसमें एसडीएम भी शामिल है, उसके जिसके खिलाफ है। लेकिन मेरा सवाल, डीएम और एसपी क्यों शामिल नहीं है एफआईआर में? एसडीएम को, तहसीलदार को, इस तरह से कुछ लोगों को आ, सरकार ने निलंबित किया है। मामला निलंबन से नहीं बनेगा, केवल जेल जाना चाहिए ऐसे लोगों को, ऐसे अधिकारियों को जेल जाना चाहिए। और डीएम और एसपी की जिम्मेदारी और जवाबदारी भी तय होनी चाहिए। ये बुलडोजर ऐसा नहीं होना, ऐसा संदेश नहीं जाना चाहिए कि बुलडोजर से अधिकारी को ये सुरक्षा प्राप्त है। नहीं, अगर अधिकारियों के कारण ये लोमहर्षक कांड हुआ है तो अधिकारियों के घरों पर भी यही बुलडोजर जाना चाहिए, तब न्याय की स्थापना होगी, तब आ, शासन के इकबाल की स्थापना होगी। आज शाम पांच बजे रहिएगा मेरे साथ, इसी बड़े मसले पर चर्चा करेंगे कि गरीब की झोपड़ी गिरा के उसे चिता में तब्दील कर दिया गया और बड़ी बड़ी अट्टालिकाएं, बड़े बड़े होटल, बड़े बड़े मॉल, वैध अवैध की लड़ाई अदालतों में लड़ते रहते हैं और इमारतें मुस्कुराती रहती हैं।